नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है माँ बेटे का प्यार। राजू को माँ ने सब्जियाँ लाने बाजार भेजा था। घर लौटकर उसने किचन में थैला रखा और माँ को आवाज़ देने लगा। माँ उसके छोटे भाई को कमरे में बैठकर होमवर्क करा रही थी। राजू तेरह साल का था और उसका छोटा भाई रवि सात साल का। बड़े होने के कारण माँ उससे घर के छोटे मोटे काम करवाने लगी थी, जैसे दुकान से सामान लाना, बाजार से सब्जी लाना, बगीचे की साफ सफाई करना, अपनी साइकिल धोना, अपना कमरा साफ करना, अपने कपड़े प्रेस करना। राजू काम तो करता, लेकिन उसके मन में हमेशा रहता कि मुझे इतना काम करना पड़ता है और इसके बदले मुझे कुछ भी नहीं मिलता। आज उसने सोच रखा था कि इस बारे में अपनी माँ से बात करेगा, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई। इसलिए उसने एक कागज़ पर सब कुछ लिखकर माँ को देने का मन बनाया। कुछ देर बाद वह कागज़ लेकर कमरे में गया, जहाँ उसकी माँ रही को रवि को होमवर्क करा रही थी। उसने चुपचाप कागज़ के सामने कागज़ माँ के सामने बढ़ा दिया और माँ के कागज़ लेते ही कमरे से बाहर आ गया। माँ कागज़ पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, माँ मैंने इस सप्ताह जो भी काम किया उसका हिसाब इस कागज़ में लिख रहा हूँ। बाजार से सब्जी लाने के चालीस रुपये, घर की सफाई के बीस रुपये, कपड़े प्रेस करने के बीस रुपये, साइकिल धोने के पाँच रुपये, अलमारी सेट करने के पाँच रुपये, कुल हिसाब कुल नब्बे रुपये। माँ मुझे इन कामों के जो भी पैसे बने हैं वो पॉकेट मनी के रूप में चाहिए। आखिर कोई भी काम मुफ्त में नहीं किया जाता। आपका बेटा राजू। माँ बेटे का मैसेज पढ़कर मुस्कुराई, फिर एक कागज़ पर कुछ लिखने लगी। कुछ देर बाद वो आंगन में गई, जहाँ झूले पर राजू बैठा हुआ था। माँ ने कागज़ उसके आगे बढ़ा दिया। राजू ने कागज़ लिया और पढ़ने लगा। कागज़ में लिखा था, बेटा तुमने अपना हिसाब दिया, अब मेरी बारी है, ये मेरा हिसाब। नौ महीने मैंने तुम्हें अपनी कोख में रखा, उसकी कीमत कुछ नहीं। तुम भूखे होते थे तब तुम्हें अपना दूध पिलाने की कीमत कुछ नहीं। तुम छोटे थे तब तुम्हारा ख्याल रखने की कीमत कुछ नहीं। तुम्हारे बीमार पड़ने पर रात रात भर जाग कर तुम्हारी तीमारदारी करने की कीमत कुछ नहीं। इन सबसे बढ़कर तुम्हारे लिए मेरे प्यार की कीमत तो लगाई ही नहीं जा सकती, वो तो अनमोल है। ये पढ़कर राजू की आंखों से आंसू बहने लगे। वो भागकर अपनी माँ के पास गया और उनसे लिपट कर बोला, सॉरी मम्मी, मैंने कभी सोचा ही नहीं कि आपने मेरे लिए क्या क्या किया है, कितनी तकलीफें सही। I love you mummy. उसने वो कागज़ लिया और उसमें लिखा, पैड इन फुल। माँ का प्यार अनमोल है, उसकी कीमत न लगाई जा सकती न चुकाई जा सकती। दोस्तों, यदि आपको यह कहानी पसंद आई तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। कृपया अपने कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको यह कहानी कैसी लगी। धन्यवाद।